जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बालाजी महाराज माँ अम्बे की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, यही कामना दिल से करते हैं। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हर रोज़ एक वीडियो आप तक लाने की पूरी कोशिश रहती है और हमारी कोशिश रहती है कि आप तक जो है ज्ञानवर्धक वीडियो ही पहुंचाई जाए। तो आज हम जानेंगे कि अगर कोई बालाजी का भगत है, जैसे आप भी बालाजी की पूजा करते हो, हर रोज़ करते हो और बेसिक बातें आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए बालाजी की सेवा पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति को। तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी सरकार। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहे और माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब के अन्नपूर्णा रूप से आपके घर में हमेशा वास करे। जो हनुमान जी के भगत होते हैं उनको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, मान लो किस किस प्रकार का परहेज करना चाहिए और क्या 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 अगर उनका परहेज टूटता है क्या हनुमान जी की कृपा भी टूटती है। मान लो बहुत ज़्यादा जो ज़्यादा असमंजस आपके माइंड के अंदर होगी या आपके दिमाग में चल रही होगी कि हनुमान, कई लोग तो ऐसे समझते हैं कि हनुमान जी के अगर आप पूजा करने लग गए ना तो आपको हनुमान जी की पूजा करने लगे तो आपको लहसुन प्याज का त्याग करना पड़ेगा, आपको यही चीज़ों का त्याग, मतलब डरा देते हैं लोग।
ब्रह्मचार्य का
मतलब मान लो फिर उससे क्या होता है, कोई हनुमान, हम हमारे बाबा ने कभी आपको ये बात बोली आकर कि आपको ये ये करना पड़ेगा, ये ये नहीं करना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो होती है, सबसे बड़ी बात होती है कि मर्यादा, जैसे कि छोटे और बड़े की मर्यादा। हनुमान जी महाराज मर्यादा में हर कार्य करते हैं और इस बात का ये नहीं है कि मंगल और शनि का ही परहेज होता है। देखो, अगर आप हनुमान जी के दूत महाराज आपके शरीर पर आते हैं या कोई शक्ति आती है या कोई प्रमाणित रूप से आप कोई दरबार चला रहे हो या कोई आप दरबार या कोई दरबार आप पूजा याचना कर रहे हो, तो मंगल और शनि ब्रह्मचारी का जो है आपको पालन करना चाहिए और उसी दिन ही शक्ति का आह्वान करना चाहिए कि आपके शरीर पर शक्ति आए, नहीं तो आप शक्ति को स्थान भी दीजिए। तो उसी दौरान क्या होता है कि ऐसे बहुत से, लेकिन एक बात ये भी सोच मत सोच लेना कि हनुमान जी का जो है मंगल और शनि, मंगल और शनि एक उत्पात ग्रह हैं जिनको हनुमान जी ने काबू किया, समझ गए। धरती पुत्र मंगल है और सूर्यदेव पुत्र शनि है। तो ये जो है जिनकी कुंडली में जो भी पाप दृष्टिकोण बनाते हैं या उनको जिस प्रकार की सजाएं वगैरह जो है, इनके कारण ग्रहों का भी एक बहुत बड़ा रोल है हमारे जीवन के अंदर। और अपना क्या है, हनुमान जी महाराज के चरणों से आपको जुड़ने से नौ के नौ ग्रहों भी शांत होते हैं। अब मर्यादा किस किस प्रकार की रखनी चाहिए, सबसे पहली बात होती है कि जो हनुमान जी हैं वो नारी का सम्मान करते हैं हमेशा, और हमेशा नारी के प्रति जो उनके विचार हैं हमेशा अपनी माँ के रूप में और अपनी पुत्री के रूप में और हमेशा इसी प्रकार से रहते हैं। अधिकतर वो नारी के कभी अपने आगे झुकाने झुकने नहीं देते ना, क्योंकि मैंने जैसे पीछे भी बताया माता सीता के वरदान के कारण एक सूक्ष्म वरदान जो है हनुमान जी को और भी प्राप्त है, क्योंकि जिस प्रकार से माता सीता ने अपनी पीड़ जो पीड़ा देखी गर्भ में जब बच्चे थे तब वाल्मीकि आश्रम में वो रहे, तो वो मैंने वीडियो बना रखी है, वो भी आप देख लेना, मैं इसमें नहीं बताऊंगा नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। आपको शक्तियों को एक समय होता है, निश्चित समय, उस समय आपको शक्तियों को आह्वान करना चाहिए, शक्तियों को आह्वान करना चाहिए। जब आप शक्तियों को आह्वान करते हो तो शक्तियों को उसी समय उनका स्थान भी देना चाहिए, और स्थान देने के बाद जब और उसके जब आप एक ऐसा मंत्र से शक्तियों को उठाइए जिस मंत्र से आप शक्तियों को बुला रहे हो। और मर्यादा खाने का परहेज जो होता है, सात्विक आहार लेने से हमारे अंदर जो है सात्विक गुण उत्पन्न होते हैं। अगर हम तामसिक आहार, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि हनुमान जी जो है सात्विक आहार ही ग्रहण करते हैं और पसंद करते हैं, और अगर आप अगर आप मांस मदिरा का सेवन कर रहे हो तो हनुमान जी की शक्ति आपके पास कभी भी नहीं आएगी, ना ही आप वो आपके हनुमान जी के आप भगत हो। चाहे आप सौ बार हनुमान चालीसा पढ़ लो, वो ये अलग बात है कि आपकी रक्षा हो, लेकिन आपको हनुमान जी की कृपा के पात्र नहीं बन सकते।
अंदर से भाव।
अंदर से हनुमान जी की कृपा आपके शरीर पर नहीं आई, क्योंकि दारू जो दारू मीट जो इस प्रकार के सेवन से हनुमान जी स्पष्ट तरह से इस इन चीज़ों के परित्याग है। मान लो वै, वैष्णो रूप में कार्य करते हैं, माँ वैष्णो के प्रथम सेनापति हैं, माँ दुर्गा के प्रथम सेनापति हैं, लेकिन हनुमान जी का जो पंचमुखी रूप है, वो जो पंचमुखी रूप है वो इस प्रकार का जो कोई कार्य करता है, ये मत सोचना कि सामने वाले के शरीर में अगर कोई अभद्र शक्ति है तो हनुमान जी उसको छू नहीं सकते, या हनुमान जी अघोरी की शक्ति को छेड़ नहीं सकते या किसी भी प्रकार की, लेकिन उस रूप में पंचमुखी जो रूप है वो उसमें एक रूप तामसिक भी है। तो इस प्रकार से जो कार्य है आपको मर्यादा में रहकर, मान लो कंटिन्यू अगर आप हनुमान जी की कृपा के पात्र हो, अगर आप मान लो सामने वाले, एक तो हनुमान जी के भगत के अंदर कभी भी अहंकार नहीं उत्पन्न होना चाहिए, क्योंकि हनुमान जी में अहंकार नाम की कोई चीज नहीं है। हनुमान जी अहंकार नाम की कोई चीज समझते ही नहीं है, क्योंकि हनुमान जी के भगत में कभी अहंकार नहीं होना चाहिए। अहंकार क्योंकि वो मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम का आशीर्वाद उनके हमेशा रहता है उनके संग, और उन्हीं के आशीर्वाद से इस भव्य सागर से वो लोगों को तारते हैं। अब बात रह जाती है कि हनुमान जी का जो भगत होते हैं उनको जो दिया बाती, अगर आप सुबह और शाम अगर हनुमान जी की जोत बत्ती कर रहे हो और वो कंटिन्यू बरकरार रखनी चाहिए आपको। जो हनुमान जी की पूजा है वो भी कंटिन्यू बरकरार रखनी चाहिए, क्योंकि कोई भी शक्ति जब आपके शरीर पर आती है तो उसको आप उस शक्ति को सिर्फ आप पूजा का ही आहार देते हो, पूजा से ही उन शक्तियों की जो शक्तियां हैं और भी ज़्यादा बढ़ती हैं। मान लो जितना आप पूजा करोगे, मान लीजिए कोई भी समय आपको छोड़ना नहीं चाहिए, जैसे कि कोई पूर्णिमा है तो पूर्णिमा पे आपको बाबा की कृपा है तो आप बाबा की कृपा के माध्यम से ऐसा बाबा का सुंदरकांड का पाठ या कोई भी रामायण का पाठ और कंटिन्यू इस प्रकार का पाठ शक्तियों को स्मरण जरूर कराना चाहिए। हनुमान जी के भगत जो है, और कभी आपको वर्ष में चार बार या पांच बार आपको हनुमान जी का चोला भी चढ़ाना चाहिए। अगर आप कभी मान लो हनुमान जी का चोला नहीं चढ़ा रहे हो तो भी आपके ऊपर किसी न किसी प्रकार के, क्योंकि हनुमान जी के सिंदूर चढ़ाने से हनुमान जी अत्यंत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। हनुमान जी के भगत को किसी भी प्रकार की जहां पर अभद्र टिप्पणियां होती हों, अदृश्य सीन होते हों या इस प्रकार का कार्य होता हो जहां पर मदिरा का सेवन चल रहा हो या किसी भी प्रकार का, वहां का परित्याग करना चाहिए, उस स्थान पर नहीं जाना चाहिए। और उस स्थान पर अगर मजबूरी वश आप चले भी जाते हो तो अपने आप को पवित्रता का ध्यान रखना चाहिए। आपको अपने पवित्रता का ध्यान रखोगे, क्योंकि कहते हैं ना मन चंगा तो कठौती में गंगा। एक बार क्या हुआ, हनुमान जी लंका में कूद गए। लंका में कूद गए तो माता सीता का जब पता लगाने गए थे तब लंका में कूदे तो रावण जो था निवस्त्र था और बहुत सी स्त्रियों के साथ पड़ा था। हनुमान जी जब लंका में कूदे तो उसी समय लंका में कूदते ही जब वो वहां से बाहर निकले तो राम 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 राम, हनुमान जी ने ये कहा कि ये मेरे से क्या हो गया, ये मैंने क्या देख लिया। इस प्रकार से एक क्षण के लिए उनके मन में इस प्रकार का आया कि मेरा ब्रह्मचारी, लेकिन वो वो माहिर तो अष्ट सिद्धियां और नवनिधियों के हैं, तो उनके जो शक्तियां जो उनके एक बल में एक बात ये भी आई कि इनको देखने से मेरे शरीर के अंदर किसी भी प्रकार की प्रतिक्रिया नहीं हुई, किसी भी प्रकार का कार्य नहीं हुआ, तो मेरा ब्रह्मचारी खंडित नहीं हुआ। तो ऐसा नहीं है कि हनुमान जी का जो भगत है, कई बार हम आंखें जो हैं वो नंगी होती हैं, हम हमें अपने विचारों को पवित्र रखना होता है, अपने अंतर मन को शुद्ध रखना पड़ता है। हनुमान जी के भगत को अपने अंतर मन को शुद्ध रखना पड़ेगा, ना कि किसी को बदलने की ताकत। आप सोचो कि सामने आप ये कपड़े ना पहनो, ये कार्य ना करो, इसको ये, ये, ये नहीं, आप अपने विचारों को पवित्र रखिए, क्योंकि जो आंखें हैं वो नंगी हैं, वो किसी भी प्रकार का जो जो कार्य है वो देख सकती हैं, लेकिन अपने अंतर मन में अगर कोई ऐसी प्रतिक्रिया उठती नहीं है तो आप अंदर से पवित्र हो, आपका जो भी ब्रह्मचारी है वो खंडित नहीं है। और जो कोई व्यक्ति गृहस्थ जीवन में है, हनुमान जी का भगत है, तो ये नहीं है, उनको एक मर्यादित दिन देखना चाहिए, जैसे कि मंगल और शनि।
या दो दिन का परहेज कर सकता है तो वो दो दिनों का परहेज कर कर चले, ब्रह्मचारी का भी और लहसुन प्याज का भी उसको परित्याग करना चाहिए। आप जितना सात्विक आहार ग्रहण करोगे उतना आपके शरीर में शुद्धता उत्पन्न होगी। मैं ये नहीं कह रहा कि जो हनुमान जी के भगत और पुजारी है उनके ऊपर बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि जो मैं लहसुन प्याज का प्रति, अब कई लोग कह देते हैं कि लहसुन प्याज तो एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है, ये है, ये तो मैंने बता रखा है क्योंकि अमृत से प्राप्त हुआ है तो अमृत तुल्य तो है, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि उससे मान लो अमृत से ही तो प्राप्त हुआ है, तो अमृत तुल्य तो वो है, लेकिन कहीं ना कहीं इस चीज़ों का जो परहेज है हमारे शरीर के अंदर तामसिकता उग्रता पैदा करता है, उसका परित्याग करने से ही हमारे शरीर के अंदर हनुमान जी के भक्त जो हैं उनको इस चीज़ का परित्याग करना चाहिए।
हनुमान जी के भक्तों
आप अगर कंटिन्यू हनुमान चालीसा पढ़ रहे हो, ये नहीं तो मैंने जो बताया जो शक्ति शरीर पर है, जिन मान लो दूत महाराज की अभिलाषा करते हैं, जो कोई दरबार का दरबार का कार्य करते हैं, क्योंकि कई लोग मेरे पास ऐसे लोगों का भी फोन आते हैं जो ऑलरेडी दरबार चला रहे हैं, ऑलरेडी दरबार का कार्य कर रहे हैं, और कहीं ऐसे हैं कि जो बोलते हैं कि हमारे शरीर पर दूत महाराज आते हैं या बाबा की कृपा आती है, तो उनके लिए मैं उसकी उनकी कृपा को और भी ज़्यादा बहुमूल्य बनाने के लिए मैंने ये कार्य बताए हैं।
दरबार लगाते हैं।
और ये कार्य जो है अभी जैसे कि जितना शुद्धि का आप ध्यान रखोगे उतनी शक्तियों को अंदर से पवित्रता करोगे आप। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता।